हमारे लिए आज की इंजील मुक़द्दस बामुताबिक मुक़द्दस मत्ती, उसके सत्रहवें बाब की बाईसवीं से सत्ताईसवीं आयात मुक़द्दसा। और जब वो जलील में ठहरे हुए थे, यसू ने उनसे कहा, ज़रूर है कि इब्ने इंसान आदमियों के हाथ में हवाला किया जाए और वो उसे कत्ल करेंगे और वो तीसरे दिन जी उठेगा। इस पर वो नहायत गमगीन हुए। जब वो कफरनहूम में आए तो दो दिरहम लेने वालों ने पतरस के पास आकर उससे कहा कि क्या तुम्हारा उस्ताद दो दिरहम नहीं देता? उसने कहा, देता है। और जब वो घर आया तो यसू ने पहले ही कह दिया कि ए शमाउन, तेरा क्या ख्याल है? शाहान जहान किन से महसूल या जुज़िया लेता है? अपने बेटों से या गैरों से? जब वो बोला गैरों से तो यसू ने उससे कहा, बस बेटे बरी हुए, लेकिन ताकि उन्हें ठोकर ना खिलाएँ, तू जाकर झील में बंसी डाल और जो मछली पहले निकले उसे ले, और जब तू उसका मुँह खोलेगा तो उसमें चार दिरहम पाएगा, वो लेकर मेरे और अपने लिए उन्हें दे। इंजील मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो।
मसीह खुदावंद में मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों, आप सबको मेरी तरफ से सुबह का सलाम। उम्मीद करता हूँ आप सब बाहिफाजत होंगे। आपकी सलामती और अच्छी सेहत के लिए मैं दुआ गो हूँ। आज चौदह अगस्त है, पाकिस्तान में योम आज़ादी है। आप सब बहन भाइयों को मेरी तरफ से जश्न आज़ादी मुबारक हो। हम दुआ गो हैं कि हमारा मुल्क पाकिस्तान हमेशा आज़ाद रहे, सलामत रहे, आबाद रहे, खुशी, खुशहाली और तरक्की की राहों पर गामज़न रहे। आज उन्नीसवें हफ्ते के दौरान सोमवार की तलावतों पर हम गौर करते हैं। पहली तलावत तस्निया शरा की किताब में से ली गई है, जिसमें हज़रत मूसा बनी इसराइल से मुखातिब होकर उन्हें याद दिलवाते हैं कि तुम्हारा खुदा, जिस खुदा को तुम मानते हो, जिस खुदा ने तुम्हें बड़ी ताकत से, बड़ी अज़मत से ग़ुलामी से निकाला है, वो रहीम, मेहरबान और शफीक है। और उन्हें याद दिलाया जाता है कि तुम उसके कायदे कवानीन, उसके सारी रस्म व रिवाज, उसके कलाम पर अमल करो।
वो शफीक है, वो रहीम है, वो बेवाओं, यतीमों, गरीबों, बीमारों सब पर रहम करता है। आज खुदा के कलाम में हम सबों को भी दावत दी जाती है कि हम भी अपने खुदावंद खुदा को अपने सारे दिल से, अपनी सारी जान से, अपनी सारी ताकत से प्यार करें और उसके कलाम पर अमल करें। आज की इंजील मुक़द्दस में हम एक खूबसूरत वाक़या सुनते हैं जहाँ पे किसी ने मुक़द्दस पतरस से पूछा कि क्या तुम्हारा उस्ताद टैक्स नहीं देता, दो दरहम नहीं देता? मेरे अज़ीज़ों, ये दो दरहम का वाक़या जो लिखा गया है खुदा यसू मसीह के दौर में या उससे पहले भी ये एक मजहबी टैक्स होता था। एक ऐसा टैक्स होता था जो हर फ़र्द पर लगाया जाता था। दो दिरहम उन्हें देने होते थे और फिर इस पैसे से टेंपल या हैकल को बनाया जाता था, हैकल की तामीर की जाती थी। अगर कोई हैकल का काम होता था तो वो करते थे इन पैसों से। ये हर शख्स पर लग, टैक्स लगाया जाता था, दो दिरहम का टैक्स। और फिर हर गरीब, अमीर, हर कोई बराबर का टैक्स देता था। जब किसी ने पतरस से पूछा कि क्या तुम्हारा उस्ताद टैक्स नहीं देता, खुदावंद यसू मसीह ये जानते हुए कि पतरस उससे ये पूछेगा, खुदावंद यसू मसीह बड़ी खूबसूरती से पूछते हैं कि जो बादशाह हैं, दुनियावी बादशाह हैं, क्या वो अपनों से, अपने बेटों से टैक्स लेते हैं या गैरों से? मुक़द्दस पतरस फरमाते हैं कि गैरों से। खुदावंद यसू मसीह फरमाते हैं कि फिर बेटे या बेटा बरी हुआ। लेकिन चूँकि खुदावंद यसू मसीह अपनी सारी ज़िंदगी में खुदावंद यसू मसीह ने जो कायदे कवानीन थे वो ख़ुद भी पूरे किए और अपने मानने वालों को भी कहा कि जो कैसर का है वो कैसर को दो, जो खुदावंद का है वो खुदावंद को दो। आज के कलाम में जब ये टैक्स की बात की गई है, खुदावंद यसू मसीह नहीं चाहते थे कि किसी भी तरीके से वो दूसरों के लिए ठोकर का बायस बने। इसीलिए खुदावंद यसू मसीह ने पतरस से कहा कि झील में जाके मछलियाँ पकड़ो और जो पहली मछली पकड़ी जाएगी उसके मुंह में चार दिरहम होंगे।
तो यीशु मसीह पतरस से फरमाते हैं कि दो अपने लिए और दो मेरे लिए अदा किए जाएं। जो हुकूमती तौर पे जो टैक्स था वो अदा किया जाए, और ऐसा ही हुआ। ऐसा ही मुक़द्दस पतरस ने वो टैक्स पे किया, अपना भी और यीशु का भी। मेरे अज़ीज़ो, आज की इस तलावत में हम खुदा यीशु मसीह की ज़िंदगी से ये सीखते हैं कि जो हम पर कायदे कवानीन आयद होते हैं, जो मुआशरे की रस्म व रवाज हैं, जो हुकूमती तौर पे टैक्स हम पर लाज़िम हैं, उनको वक्त पर अदा किया जाए। जिस तरह खुदा यीशु मसीह अदा करते हैं, आज हमें भी सिखाते हैं। आज जब हम जश्न आज़ादी मनाते हैं, एक अच्छा और सच्चा मसीह होते हुए आए हम यीशु से आज सीखें कि जो हमारी ज़िम्मेदारियां हैं, एक मसीह होते हुए जो हमारी ज़िम्मेदारियां हैं, खुदा का कलाम भी कहता है कि तुम अपने हाकमों के ताबे रहो। आए हम बड़ी ताबेदारी से, बड़ी वफ़ादारी से अपने मसीही होने को पहचानें। मसीही होते हुए जो भी टैक्स है, जो भी हमारी ज़िम्मेदारियां हैं, उनको वक्त पर अहसन तरीके से, ईमानदारी से निभाएं, ताकि हमारे किरदार से, ताकि हमारे कामों से लोग जानें कि तुम मसीह के शागिर्द हो, कि हम मसीह के शागिर्द हैं। खुदा खुदा हम सबों को तौफीक दे ताकि हम अपने खुदावंद से प्यार करें, खुदावंद के कलाम पर अमल करें, खुदा के अहकामात को मानें और यीशु की तरह हम भी बड़ी वफ़ादारी और ईमानदारी के साथ अपनी मजहबी मुआशरती ज़िम्मेदारियों को निभा सकें। आज पाकमा कैथोलिक कलीसिया मुक़द्दस मैक्सिमिलन का योम यादगार मनाती है। ये एक कैथोलिक प्रीस्ट थे जो दूसरी आलमी जंग के दौरान किसी दूसरे शख्स की जगह पे अपने आप को मौत के हवाले कर देते हैं, अपने आप को पेश करते हैं ताकि किसी दूसरे की जान बच सके। आज पाकमा कैथोलिक कलीसिया इस शहीद को याद करती है। आए हम भी अपने ईमान में हमेशा कायम रहें, अपने कौल फ़ेल से दूसरों का भला चाहें। आज खुदावंद हम सबों को ये जश्न आज़ादी मनाते हुए हमेशा अपनी हिफाजत और पनाह में रखे। पाकिस्तान में रहने वाले तमाम मसीहों को खुदावंद खुदा हमेशा ये फ़ज़ल बख्शे ताकि हम अपने मुल्क की सलामती, बका और तरक्की में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले सकें। खुदावंद हम सब की हिफाजत करे। आमीन।